आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सबका Doubtnut में। और आज का बाल विकास मनोविज्ञान का जो प्रश्न हमारे समक्ष है वो कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति में बच्चे का संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास अच्छे से होगा। तो चलिए हम विकल्पों को देखते हैं कि हमारे विकल्प कौन से दिए हुए हैं। तो जो पहला विकल्प विकल्प है वो कह रहा है जब बच्चे को महत्वपूर्ण माना जाए और उसके भावनाओं का सम्मान किया जाए। दूसरा विकल्प कह रहा है कि बच्चे को अधिक से अधिक पढ़ने को कहा जाए। तीसरा विकल्प कह रहा है कि बच्चे के कक्षा में अच्छे अंक आए। और चौथा विकल्प कह रहा है जब शिक्षक बच्चों के उनके बौद्धिक स्तर के अनुसार पढ़ाएँ। तो चलिए आइए हम देखते हैं कि हमारा जो प्रश्न है वो बात कर रहा है संवेगात्मक और सामाजिक विकास के बारे में। संवेग यानी कि भावों में उथल-पुथल, तो संवेगात्मक और सामाजिक विकास के बारे में बात करी जा रही है, संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास। तो किसी भी बच्चे का संवेगात्मक और सामाजिक विकास तभी होगा जब वो बच्चा अपनी भावनाओं को व्यक्त कर पाएगा, जब वो बच्चा अपनी भावनाओं को अपनी भावनाओं को व्यक्त कर पाएगा, जब वो अपने उम्र के लोगों के साथ में उठेगा बैठेगा, वहाँ पे वो अपनी चीज़ों को आ, अपने दोस्तों के साथ में वहाँ पे वो अपने भावों को उनके साथ में साझा करेगा, तो ऐसी दशा में उसका सामाजिक विकास होगा। तो चलिए अपने विकल्पों को एक एक करके हम देखते हैं। तो हमारा पहला विकल्प कह रहा है जब बच्चे को महत्वपूर्ण माना जाए, यानी कि जब बच्चे को केंद्र माना जाए और उसकी भावनाओं का सम्मान किया जाए, तो ये विकल्प हमारा सही जाएगा। चलिए देखते हैं हम बाकी विकल्प हमारे सही क्यों नहीं जाएंगे। तो हमारा दूसरा विकल्प कह रहा है बच्चे को अधिक से अधिक पढ़ने को कहा जाए, तो अधिक से अधिक पढ़ने पे जो बच्चा है उसका सामाजिक विकास और भावनात्मक विकास नहीं होगा, उसका अध्ययन अच्छा होगा, उसका अध्ययन अच्छा होगा, बच्चा जो है वो प्रतिभाशाली होगा, बट सामाजिक होगा ऐसा नहीं कहा जा सकता है। बच्चे कक्षा में अधिक से अधिक अंक लाएं, यहाँ पे भी बात करी जा रही है कि बच्चे कक्षा में अधिक से अधिक अंक लाएं, तो बच्चा कक्षा में अधिक से अधिक यदि अंक लाएगा तो वो प्रतिभाशाली हो जाएगा। क्या हो जाएगा वो? वो प्रतिभाशाली हो जाएगा, ठीक है, और प्रतिभाशाली हो जाएगा और वो बहुत ही पढ़ने में निपुण हो जाएगा, वो अपने कक्षा में अव्वल आएगा, कक्षा में अव्वल आएगा, परंतु ऐसी दशा में उसका सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास नहीं होगा, उसका सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास नहीं होगा। तो ये विकल्प भी हमारा सही नहीं जाएगा। और कह रहे हैं जब बच्चों को उनके बौद्धिक स्तर के अनुसार पढ़ाया जाए, तो ये संभव ही नहीं है कि बच्चे को उनके बौद्धिक स्तर के अनुसार पढ़ाया जाए, तो ये विकल्प भी हमारा सही नहीं जाएगा। तो जो हमारा विकल्प बच रहा है वो पहला विकल्प है कि जब बच्चे को केंद्र माना जाए, महत्वपूर्ण माना जाए, उसके भावनाओं का सम्मान किया जाए, तो ऐसी दशा में जो बालक या बालिका है या जो बच्चा है उसका संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास अच्छे से होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।